सीजन टू के शुरुवात में हम विकास और प्रलाद को देखते हैं और ये आदमी भूशन भी इस लोगन को लेकर अभी भी गुस्सा है विकास और प्रलाद पंचात ऑफिस आते हैं और दोनों सचिव जी याने के अभिशेक को ढूंड रहे होते हैं और देखते हैं कि वो टंकी का उपर है और अभिशेक जम नीचे आता है वो कुछ जादा ही मुस्कुरा रहा होता है वो टंकी में चाई पीने गया था विकास कहता है अभिशेक आज कल कुछ जादा ही खुछ रहने लगे हैं अभिशेक बताता है कि दो माईने पहले उसे टंकी को उपर रिंकी मिल गई थी चाय पीते हुए पर वो एक बार का ही बात है अब रिंकी से उसका मिलना होता नहीं है और व spent और टंकी को उपर चला जाता है विकास और प्रलाद अभी शेक को टंकी को उपर जाने से मना करते हैं In fact वो रिंकी से मिलने से मना करते हैं अब अभी शेक अपने काम पे बिजी होता है वो एक जगा पहुंसता है जहां मजदूर तलाब की खुदाई कर रहे थें और यहां दूर खरे, विकास और प्रलाद बात कर रहे होते हैं कहीं अभिशेक का रिंकी के साथ चक्कर तो नहीं चल रहा अब अभिशेक को परमेश्वर का कॉल आता है जिसे अभिशेक ऑफिस बुलाता है मिलने के लिए और तलाब की खुदाई के बाद जितना भी मिट्टी निकला है अभिशेक और प्रधान ये परमेश्वर को ही बेशने वाले हैं क्योंकि परमेश्वर का इट का बिजनस है। अब मन्जू खुद को प्रधान समझने लगती है। और कहती है कि वो भी तलाब की खुदाई जाकर देखना चाहती है। ब्रिच कहता है कि वहाँ मन्जू जाकर क्या ही करेगी। अब तीनों तलाब की खुदाई से जो मिट्टी निकला है वो परमेश्वर को बेशने का सोचते हैं। और डिसाइट कर लेते हैं कि वो मिट्टी को कम दाम में बिल्कुल भी नहीं बेचेंगे। और प्रधान परमेश्वर का दोस्त है इसलिए वो उससे मोलभाव कर नहीं पाएगा। और अभिशेक उसे आइडिया देता है कि मोलभाव करने के लिए अब मन्जू देवी को बुलिए। परमिश्वर से मोलभाव करने के लिए अभी शेक परमिश्वर को प्रधान के घर बुलाता है और ब्रिज अपनी पतनी मंजु को समझा देता है कि 300 के नीचे ये रेट बिल्कुल भी मतलगाना और कहता है कि वो सभी घर लेट पहुचेंगे तब तक मंजु परमिश्वर से र बात कर लीजिए और 400 रुपया पर ट्रेलर रेट लगाती है पर मूलभाव करते करते तीन समय फाइनल हो ही जाता है पर परमिश्वर थोरा नाराज है और रास्ते में वो अभी शेक और ब्रिज को देखता है और समझ जाता है कि चारों उसके साथ गेम खेल रहे हैं चारों परमिश्वर से मिलने पर वहाँ परमिश्वर होता ही नहीं और एक मजदूर बताता है कि वो फकॉली बजार गया है और शाम को परमिश्वर बीबी पूर जा रहा है नाच देखने प्रलाद और विकास अभी शेक और रिंकी के बारे में बात करते हैं और कहते हैं कि अगर दोनों के बीच कुछ भी हुआ तो कांड हो जाएगा विकि प्रधान रिंकी के लिए मलकोपूर वाले लड़के से बात चला रहे हैं इसलिए अभी शेक को रिंकी से बलने के लिए रोकना होगा फिर दोनों अभी शेक को भी भी पूर चलने को मनाते हैं कहते हैं कि वो परम परमेश्वर यहां डांस देख रहा होता है और एक डांसर को देखता है हरे ड्रेस में जो उसे लड़के जैसा लग रहा था अभी शेख विकास प्रलाद आफिसे निकलते हैं और पहुँचने पर देखते हैं कि सब मिलकर शो के मैनेजर से जगरा कर रहे हैं क्यूंकि वहां उन्होंने एक लड़के से डांस करवाया और सभी को बेवगूफ बनाया परमेश्वर उन तीनों को वहां देखता है और अभी शेख दोस्वा सी रुपे में डील फाइनल कर लेता है और परमेश्वर उन्हें बताता है कि यहां हुआ क्या है कि दो नाचने वाली यहां पर कर रही होती है और अभी शेख उसे कहता है कि यह नाचना छोर क्यों नहीं देती हो जिस पर वो लड़की पूछती है आप क्या करते हो अभी शेख कहता है कि वो फुलेरा गाउं का पंचायत सच्छिव है लड़की पूछती है कि आपको आपका काम पसंद है अभी शेख कह कहते हैं कि आप उस लड़की से क्या बात कर रहे थें लगता है आप दोनों के बीच कुछ चल रहा है पर अभिशे कहता है जब एक लड़का और लड़की बात कर पर रास्ते का हालत बहुत ही खराब है और लगता है भूशन फिर से पंचैट को परिशान करने वाला है और भूशन सीधा पहुंचता है पंचैट आफिस और अभीशेक को बोलता है कि प्रधान जी ने इलक्षन में वादा किया था कि वो रास्ते को फिर से बनवाएंगे पर फिर भी कोई काम नहीं हुआ और चाहता है कि अभिशेक प्रधान से बात करे क्योंकि भूशन उस लोगन के कारण अभी भी प्रधान से बात नहीं करता इसलिए अभिशेक पहुंसता है प्रधान के घर और रास्ते को लेकर बात करता है और प्रधान जी बोलते हैं कि उन्होंने वादा तो किया था पर उनके पास उतना फंड है नहीं जिसे रास्ता बन सके फिर प्रधान अभिशेक को फिर से लौकी देता है अब आफिस लोटते वक्त रास्ते में अभिशेक को भूशन देख लेता है और भूशन अभिशेक से पूछता है क्या आप प्रधान जी से बात किये के नहीं पर अभिशेक कहता है कि उसने बात तो किया पर अभी कुछ कहने ही सकते यूँकि फंड है ही नहीं भूशन कहता है अभिशेक से कुछ होने वाला है नहीं वो तो खुद प्रधान की हर बात मानता है और प्रधान जी के दियेवे लौकी को देखकर भूशन अभिशेक की बहुत बेज़दी करता है कि प्रधान जी अभिशेक को लौकी देकर उसका मूँ बंद कर देते हैं और अभिशेक सिर्फ प्रधान की चाटता है इस बाद से अभिशेक को बहुत बुरा लगता है और वो सोचता है कि अब से वो प्रधान जी के घर अब थोड़ा कम ही जाएगा पर एक और काम आ गया है एक पेपर पे अभिशेक को मंजु देवी का अंगुठा लगवाना है और अभिशेक प्रधान को कॉल करता है और पूछता है क्या मंजु देवी ओफिस आ सकती है क्या पर प्रधान जी कहता है कि मन्जू कभी भी ओफिस आई है जो आज आएंगी और बताता है कि आज रिंकी का जन्म दिन है इसलिए मन्जू और रिंकी मंदिर गए वे हैं और कहता है जाकर वहाँ मिल लीजिए फिर अभिशेक पहुंसता है मंदिर और आसपास देखता है उठा लगवाता है और देखता है वहाँ भूशन आ गया है फिर मंजू अभिशेक को आज रात रिंकी के जन्व दिन वाले पार्टी में इन्वाइट करती है और कहती है कि उन्होंने सिर्फ कुछ खास लोगों को ही बुलाया है और भूशन ये सब सुन रहा होता है इसलिए अभिशेक बहाना मार कर मना कर देता है ये देखकर कि अभिशेक ने पार्टी में आने से मना कर दिया है प्रधान जी और प्रलात पहुंसते हैं पंचाहत आफिस अभिशेक से बात करने और अभिशेक को आने को बोलते हैं और अभिशेक मान जाता है और अभिशेक रिंकी क बर्डे के लिए केक खरिता है अब पार्टी में जाने से पहले अभिशेक एक प्लान बनाता है कि वो लौकी लेकर जाएगा ताकि अगर रास्ते में अभिशेक को भूशन मिले तो अभिशेक उसे बता देगा कि वो प्रधान जी के घर जा रहा है लौकी लोटाने के लिए अब अभिशेक पार्टी में पहुंसता है और रिंकी को केक देकर उसे बर्डे विश करता है और सब केक खाते हैं और सब इंजॉय करते हैं तब विकास अभिशेक से पूछता है कि आपके बैग में ये लौकी है तब अभिशेक को प्रधान, प्रलाद और विकास को बताना पड़ता है भूशन के बारे में कि कैसे भूशन ने अभिशेक के नाक में दम करके रखा है विकास कहता है कि भूशन का यही तो काम है वो सब को प्रधान जी के खिलाफ भड़काता ही रहता है फिर अभिशेक अपने घर के लिए निकलता है तो बाहर उसे भूशन मिल जाता है और इसका कोई कामधम है नहीं या और जब भूशन फिर से अभिशेक की बेज़ती करता है कि वो प्रधान जी का चाटता है तो अभिशेक इस बार हिम्मत करके भूशन को उल्टा बहुत को सुना देता है और तीनों के बाहराने के बाद भूशन वहां से भाग जाता है प्रधान विकास और प्रलाद और प्रलाद का बेटा राहूल आफिस में लूडो खिल रहे होते हैं और राहूल आर्मी में है और यहां सिर्फ अभिशेक काम कर रहा है और अभिशेक गाओं के कई घरों में टॉयलेट सीट लगवा रहा है और अब बस कुछी घर बाकी है तबी गाओं का एक आदमी विनोध अभिशेक को कॉल करता है और कहता है टॉयलेट सीट जल्दी भेजने क्योंकि उसका मिस्तरी जादा देर रुकने वाला है नहीं पर सारे मजदूर टॉयलेट सीट लेकर बागी घर के लिए निकल चुके हैं इसलिए अभिशेक खुदी जाने का सोचता है पर हर बरी में विकास के हाँ तो वो टॉयलेट सीट तूड जाता है और अभिशेक ये बात विनुत को बता देता है और कहता है अपने मिस्तरी को बोलो चले जाने और बता देता है कि वो जल्दी नया टॉयलेट सीट लगवा देगा रिंकी मलकोपूर वाले लड़के से बात कर रही होती है और रिंकी को उस लड़के का बात करना बिलकुल भी पसंद नहीं आता क्योंकि रिंकी मैं के जगा हम बोलती है जो उस लड़के को बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता भूशन विनुत को भड़काने लगता है कि तुम्हें पंचायत के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए वरना तुम्हारे साथ वो लोग ऐसा ही करते रहेंगे आज टौलेट सीट उठा है कल कुछ और होगा बीडियो अभी शेक को कॉल करता है और बताता है कि कल डीयम मैडम इंस्पेक्शन करने आने वाली है कि अभी भी कितने लोग खुले में सौच करने जाते हैं जिससे अभी शेक थोरा नर्वस हो जाता है और वो पंचायत के लोगों के साथ मीटिंग करता है कि लोगों को कल कैसे रोका जाए खुले में सौच करने से सब पहुँचते हैं मंदिर क्यूंकि मंदिर में लाउट स्पिकर लगा हुआ है और लाउट स्पिकर के मदद से अभी शेकपूरे गाहँ वालों को साफधान कर देता है कि कल खुले में कोई भी सौच नहीं करेगा अगर कोई भी पकड़ा गया तो उसे 500 रुपया जुर्माना देना होगा अब सब इस टेंशन में है कि अभी भी विनोथ के घर में टौलेट सीट नहीं लगा है तो जादा चांस है कि वो कल मैदान में ही जाएगा सौच करने के लिए और किसी तरह उसे कल रोक नहीं होगा और प्रधान अभी शेक को बोलता है कि एक दिन के लिए विनोथ को आफिस में ही बुला लेने सौच करने के लिए पर अभी शेक मना कर देता है के पास और भूशन फिर से विनोद को भड़काने लगता है कि तुम्हें इन सब को सबक सिखाना चाहिए इन्होंने तुम्हारा ट्वालेट सीट तोड़ दिया था और कहता है मूँ ढखकर कल सुभा मैदान चले जाना और तुम ही हो जो उन्हें सबक सिखा सकते हो अब सुभ आदमी को मैदान से निकलते हुए देखती है हाथ में बाल्टी लेकर फिर सामने उन्हें मल पड़ावा मिलता है फिर वीडियो अभिशे का बचाव करता है और सिच्वेशन को किसी तरह समालता है और कहता है ये गोबर है तब ही वहाँ विनोद आता है पर इससे पहले वो क देखते ही तीनों वहाँ से चले जाते हैं और आखिरकार विनोद के घर में टॉयलेट सीट लग जाता है अब अगले दिन अभिशेक और विकास नशामुक्ती अभियान वाले गाड़ी का वेट कर रहे होते हैं और विकास अभिशेक को बताता है कि प्रधान मंजु देवी और रिंकी मलकोपूर वाले लड़के से मिलने जा रहे हैं नशामुक्ती अभियान वाली गाड़ी आती है और अभिशेक उस ड्राइवर को बताता है कि तुम्हें गाओं का चक्कर लगाना होगा स्पीकर अन करके और ये परचे तुम्हें बाटने होंगे पर विकास देख वो उन्हें अपने आफिस में लेकर आते हैं और वो अभिशेक के बेड में सुझाता है और अभिशेक नाराज हो जाता है क्योंकि वो आज ही नया बेड़ शिट डाला था प्रधान जी लड़के वाले से मिलने के लिए निकलते हैं और रास्ते में उसी गाड़ी को देखत हैं जिसका एक्सिडेंट हो गया है पर मंजू से कहती है कि आज आप काम पे मज जाईए अब अभिशेक और विकास उस आदमी का नशा उतारने का सोचते हैं और प्रलाद को कॉल करते हैं पूछने के लिए किस आदमी का नशा कैसे उतारा जाए प्रलाद कहता है उसे नहला की शान रेस्टोरेंट में लर्के वाले से मिलने और पता चलता है कि लर्के वाले वहां आये ही नहीं है और अब बहुत देर भी हो चुकी है इसलिए प्रधान कॉल करता है और पता चलता है कि लर्के वाले दूसरे रेस्टोरेंट मधुबन बल्या की असली शान में बैठे प्रधान उन्हें कहता है कि यहां आ जाने क्योंकि प्रधान ने यहां एडवांस में बुकिंग करा रखा है पर लड़के वाले नहीं मानते और गुस्ते में प्रधान को उल्टा सिधा बोलते हैं और भिकारी तक कह देते हैं जिससे और भूशन फिर से अभिशेक और विकास को तंग करता है और कहता है इस गाड़ी को साइट करने वो अपने बाइक से इसी साइट से जाना चाता है और जब अभिशेक और विकास गाड़ी को हटा रहे होते हैं तो भूशन साइट से निकल जाता है ये नहीं सुधरने वाला मन्जू लड़के वाले को कॉल करती है औ तुम इतना पीते क्यूं हो और वो आदमी अभिशेक से पूछता है आप कितना कमाते हो और अभिशेक कहता है 20,000 और वो आदमी बोलता है कि इस 20,000 में अगर आप अपना घर नहीं चला पाओगे और परिवार का ख्याल नहीं रख पाओगे तो आप भी पीने लगोगे कोई भी शौक से नशेरी नहीं बनता हालात उसे बना देते हैं तीनों रेस्टोरेंट से चले जाते हैं और अभिशेक उस आदमी की बातों के बारे में सोचते ही रहता है और प्रलात को देखता है जो अपने बेटे को स्टेशन छोड़ने जा रहा है फिर अभिशेक अपने कर चला जाता है प्रधान कहता है शराब अच्छे लोगों को भी बरबात कर देता है इस पर अभिशे कहता है आसे वो कंट्रोल में ही पिएगा और सब इस पर हसने लगते हैं अब पंचायत के तरफ से गाउं में CCTV कैमरा लगवाय जा रहा है और मंजू तीज के लिए मंदिर जाने के लिए ready होती है और प्रधान छुप छुप कर खाना खाता है जिस पर मंजू कहती है कि छिपकर खाने की क्या जरुवत है फिर एक आदमी माधव आता है और कहता है और अभिशेक पूचता है तो इसमें वो क्या कर सकता है माधव कहता है CCTV में देखने कि उसकी दो लिटर डेली दूद देती थी जिससे उसका घर चलता है इसके बाद अभिशेक फुटेज देखने के लिए मान जाता है और वो माधव को मॉनिटर के सामने बैठा देता है क्योंकि अभिशेक के पास इतना टाइम नहीं है कि वो दिन भर बैठ कर फुटेज में बकरी को ढूंडे मंजू तीज के पूजा के लिए मंदिर पहुंसती है और वहाँ भूशन की पतनी भी आती है और दोनों एक दूसरे से बाद भी नहीं करते और मंजू अपना चपल पहन कर चली जाती है और रिंकी को आता है मलकोपूर वाले लड़के का कॉल और रिंकू गुस्से में उसे फोन रखने को बोलती है क्योंकि अब उनका रिष्टा तूट चुका है भूशन की पतनी देखती है कि किसी ने उसका चपल चुरा लिया है और वहाँ एक वैसा ही पूराना चपल पढ़ा हुआ है फिर भूशन मंदिर के सामने वाले कैमरा को देखता है और पहुँचता है पंचायत आफिस और बोलता है कि फूटेज में देखने कि चपल की चोरी किस ने की है और फूटेज देखने पर पता चला कि कोई और नहीं बलकि ये मंजू देवी ही है जो चपल पहन कर चली गई और दोनों बहुत गुस्से में होते हैं और प्रधान जी से बदला निकालने के लिए F.I.R. करना चाते हैं फिर अभिशेक उसे समझाता है कि बात को जादा ना बढ़ाने ये गलती से हुआ है पर दोनों मानने को तयार ही नहीं है और पूराना चपल वहीं छोर कर चले जाते हैं अब सब प्रधान के घर पे होते हैं और मंजू बताती है कि दोनों चपल एक जैसा ही था इसलिए उससे गलती हो गया और अभिशेक को एक आइडिया आता है कि अगर ये चपल यहां होगा ही नहीं तो F.I.R. भी नहीं होगा इसलिए अभिशेक और विकास पहुँचते हैं भूशन के घर और उसके घर के पीछे जाते हैं और उनका प्लैन है कि वो चपल को घर के अंदर फेक देंगे विकास उस चपल को फेकता है पर वो कुछ जादा ही जोड से फेक देता है जो घर से दूर एक गली में गिरता है फिर अभिशेक उस चपल को फेकता है जो घर में तो गिरता है पर लैंडिंग कहीं और होता है जहां नहीं होना चाहिए था दोनों बहुत गुस्सा हो जाते हैं और भूशन गुस्से में पहुंचता है और कहता है कि वो फिर भी एफाइयर करवाएगा और वो ऑफिस जाना चाहता है पर सब उसका रास्ता रोकते हैं और अभिशेक पूछता है कि अब तो तुम्हारे पास चपल भी है और तुम्हारे पास क्या सबूत है कि चपल का चोरी हुआ है भूशन बोलता है एक सबूत है और अभिशेक को याद आता है CCTV फूटेज इसलि फिर भूशन की पतनी बहुत गुसे में सबी को धमकी देती है कि अगले प्रधान के चुनाव में वो सब को सबक सिखाएगी और अभिशेक उसका चपल उसे लोटा देता है और दोनों बोलते हैं कि वो इसका भी साब लेंगे फिर वहां माधव आता है जिसे उसका बकरी मि परवा दीजिए और मंजू सोचती है कि अगर उन्हें इलेक्षन जीतना है तो ये सरक को बनवाना होगा अप्रधान लौकी लाता है और जाता है विधायक से मिलने रास्ता बनाने के लिए फंडिंग मांगने और अभिशेक जाने से मना कर देता है और विकास बहुत अच् से मिलते हैं और विधायक उन तीनों से ठीक से बात भी नहीं करता यहां तक कि वो विकास को दूर बैठने को कहता है क्योंकि उसने परफ्यूम लगाया है और प्रधान विधायक से रास्ते के लिए फंडिंग मांगता है पर विधायक देने से मना कर देता है और उन तीनों के चेहरे पर एक चमका जाती है और रिंकी अपना प्रॉब्लेम अभिशे को बताती है कि राजीव उसे फोन करके तंग कर रहा है तो वहीं प्रधान रेलवे ट्रैक में बैठ कर धरना दे रहा है विधाया के लोगों के साथ अभिशेक राजीव का नंबर लेकर उसे कॉल करत है और उसे डराने की कोशिश करता है और अभिशे कहता है कि वो गाजियाबाद पुलिस स्टेशन से इंस्पेक्टर बोल रहा है और उसे धमकाता है कि रिंक्यों को दोबारा कॉल नहीं करने वरना उसे मजबूरन F.I.R. दर्च करना होगा और राजीव डर जाता है और कहत है कि वो फिर से कॉल नहीं करेगा तो वहीं धरने में पुलिस पहुंच जाती है और वो सब को भगा देती है और विधायक के कहने पर प्रधान विकास और प्रलाद पट्री पर ही लेड़ जाते हैं पर उन तीनों को पुलिस अरेस्ट कर लेती है रिंकी और मंजू बहुत परिशान है कि प्रधान जी अभी तक घर क्यों नहीं लटे और उनका फोन भी नहीं लग रहा और रिंकी अभी शे को कॉल करती है प्रधान विकास और प्रलाद पुलिस स्टेशन में होते हैं और प्रधान उसे कहता है कि वो फुलेरा गाओं का प्रधान है पर वो पुलिस इस बात को सिर्फ मजाक में ही लेता है फिर वहाँ अभिशेक आता है और उन्हें छुडाता है और तीनों की बाइक लेने के लिए वो सबी फिर से विधायक के घर जाते हैं जहां उनके सामने विधायक आता है जो बताता है कि वो खुद उन तीनों को पुलिस स्टेशन से निकालने भाला था और ये जान कर कि अभिशेक ने प्रलाद विकास और प्रधान जी को पुलिस स्टेशन से निकाला है विधायक अभिशेक को बहुत बुरा भला कहता है और उसे गाली भी देता है अब ये सुनकर अभिशेक का mood off हो जाता है और विधायक प्रधान को बोलता है कि गाउं में भीर इकटा करने जहां वो सब को बता देगा कि वो गाउं के रास्ते को बनाने के लिए funding देने को ready है और रिंकी को अपने पापा से पता चला कि आज अभिशेक के साथ क्या हुआ और रिंकी अभिशेक का number लेकर उन्हें call करती है उन्हें थोड़ा अच्छा feel करवाने के लिए पर अभिशेक दुखी है इसलिए रिंकी अभिशेक को message करती है कि जादा tension नहीं लेने मेंडूर पे प्रलाद विकास चंदा इकटा कर रहे होते हैं गारियों को रोक कर क्यूंकि गाउं में अखंड किर्टन होने वाला है जो तीन दिन तक चलेगा फिर उन्हें मिलता है अभिशेक का दोस्त सिधार्थ जो अभिशेक से मिलने आया है विकास और प्रलाद उन्हें अपना introduction देते हैं और सिधार्थ पहुंसता है पंचायत ओफिस जहां वो अपने पुराने दोस्त अभिशेक से मिलता है और मंजू चाहती है कि वो प्रधान है इसलिए उन्हें सबसे ज़ादा चंदा देना चाहिए वो भी 20,000 रुपए और सिधार्थ ऑफिस में बैठा बैठा बहुत बोर हो रहा होता है इसलिए वो बोलता है खेत में चलने अभिशेक कहता है इतनी धूप में फिर गद्ये लेने के बहाने दोनों ऑफिस से निकलते हैं और प्रधान के घर जाते हैं जहां प्रधान सिधार्थ से उसका नाम पूछता है सिधार्थ कहता है सिधार्थ प्रधान चौंग जाता है कि सिधार्थ का कोई सरने नहीं है अभिशेक बताता है कि इसका नाम सिधार्थ गुपता है फिर सभी खेत में जाते हैं ड्रिंक करने और सबी खुश होते हैं फिर प्रधान जी बताते हैं कि अखंड किर्टन में वो विधायक को बुला रहे हैं ये सुनकर अभिषेक गुस्ता हो जाता है पर प्रधान कहता है कि विधायक को बुलाना जरूरी है क्योंकि वो ही तो रास्ते के लिए फंडिंग देने वाले हैं पर अभी शेक और गुस्सा हो जाता है और कहता है कि आप सब विधाय के सामने इतना जूगते क्यूं हो उसने अभी शेक को इतना बुरा भला बोला फिर भी विधाय के सामने किसी का मूँ नहीं खुला और वो प्रधान को कहता है कि बोलने से दोस्त नहीं बन जाते हैं दोस्ती निवहानी भी पड़ती है अब सब वापस आ जाते हैं और सबी के चैरे से खुशी गायब है प्रधान भी गुस्से में है अब आफिस में अभीशेक अपने फ्रेंड सिधार्थ को मूल लटका है वा देखकर कहता है कि बीयर पी लेने और जब सिधार्थ बीयर लेने जाता है तो वहाँ एक साप बैठा वा देखता है और दोनों डर कर आफिस के बाहर आ जाते हैं अब अभीशेक प्रलाद को कॉल करता है और प्रलाद, विकास और प्रधान जी आफिस पहुंसते हैं डंडा लेकर और आफिस को पुरा छान मारते हैं कि साप कहा है विकास को अभिशेक के रूम में कुछ दिखता है पर अभिशेक कहता है कि उसके रूम में सिधार्थ का बेल्ट है शायद विकास ने उस बेल्ट को ही देखा होगा अब रात हो चुका है और सूने का टाइम हो चुका है और अभी तक उन सब को सांप दिखा ही नहीं पर अब सिधार्थ यहां सो नहीं सकता इसलिए प्रधान सिधार्थ को बोलता है उसके घर चलने जहां अभी शेक प्रधान से माफी भी मांगता है और बूलता है कि अगर विधाय को बुलाना जरूरी है तो बुला लीजिए फिर गाउं का लाइट चला जाता है और तभी वहां रिंकी आती है लाल्टें जलाने और अभी शेक और रिंकी वहां बात करते हैं सिधार्थ को लगता है कुछ तो चल रहा है दोनों के बीच और सिधार्थ और अभी शेक सो जाता है और सिधार्थ तारों के नीचे सो जाता है और कहता है कि वो अब कभी गाउं नहीं आने वाला अब गाउं में अखंड किर्तन के लिए जोर सोर से तयारी चल रही है और वहां रिंकी आती है अपने दोस्त कवीता के साथ कवीता परमिश्वर की बेटी है जिसके दूले को हमने फर्स सीजन में देखा था कौन भूल सकता है उसे और रिंकी अपने पापा से पैसे लेकर मार्केट चले जाती है फिर तीनों एक आदमी राजकुमार से धाई हजार चंदा लेते हैं जो सर्विस करता है प्रलहाद अपने बेटे को भी बोलता है पैसे भेज़ देने के लिए और विकास राजकुमार को बताता है कि प्रधान जी बीस हजार चंदा दे रहे हैं और ये सब भूशन सुन रहा होता है और भूशन से तो किसी ने चंदा मांगा ही नहीं क्योंकि किसी ने उसे कहा ही नहीं देने को और ये बात वो अपनी पतनी को बताता है और कहता है कि प्रधान जी उसके साथ गेम खेल रहे हैं वार्ड मिम्बर्स के साथ मीटिंग में प्रधान जी सबी को बताते हैं कि वो अखंड किर्टन के लिए 20,000 चंदा दे रहे हैं तब ही वहां भूशन और उसकी वाइफ आते हैं और बताते हैं कि किर्तन में वो भी अपने तरफ से मदद देना चाहते हैं और भूशन कहता है कि उसका टेंट का बिजनस है इसलिए वो तीन दिन के लिए टेंट, लाइट, माइक सब कुछ फ्री में देने को तैयार है जिसका खर्चा लग भग 30 से 35 हजार रुपया है जो प्रधान के दीवे पैसे उसे भी जादा है और सब भूशन के लिए ताली बजाते हैं फिर सब मिलकर बात कर रहे होते हैं कि सारा वावाही तो भूशन ले गया और मंजू कहती है कि किर्तन में विधायक को बुलाने जो रास्ते के बारे में बात करेंगे ये सुनकर अभी शेक थोड़ा नाराज हो जाता है पर कहता है ठीक है कोई बात नहीं क्यूंकि वो वैसे भी तीन दिन के लिए घर जा रहा है वो खुद के लिए टिकेट बुक करता है और रास्ते में उसे रिंकी मिलती है जिसे वो बताता है कि वो घर जा रहा है पर रिंकी उसे मनाती है और कहती है कि गाउं का किर्तन देख कर जाईए प्रधान विकास प्रलाद विधायक के घर पहुंसते हैं और उन्हें किर्तन में आने के लिए बोलते है पर विधायक बोलता है कि वो जरूर आएगा बस उस अभीशेक को उसे दूर रखने जिस पर प्रलाद विधायक से कहता है कि अभीशेक अच्छे इंसान है आप उनके बारे में अच्छे से बात करिए इस पर विधायक प्रलाद को ही उल्टा सिधा बोलने लगता है और जब प्रधान जी विधायक को शांद करते हैं तो विधायक उन तीनों को गाली देने लगते हैं और विधायक उन तीनों को घर से बाहर निकाल देता है पर तीनों भी विधायक को इस बार सुना कर ही जाते हैं फिर तीनों आफिस आते हैं और अभिशे को बताते हैं कि विधायक के घर क्या हुआ वो फिर सब अभिशे के बारे में उल्टा सिधा बोलने लगा था पर प्रधान जी ने इस बार उन्हें बहुत को सुनाया और ये सुनकर अभिशे को अच्छा लगता है और प्रलाद अभिशे के घर जाने का टिकेट लेकर फार देता है और कहता है अभिशे को रुख जाने अब तो वो विधायक भी आने वाला नहीं है फिर सब बीयर पीते हैं और सिधारत को भी विडियो कॉल करते हैं फिर प्रलाद को कॉल आता है कि उसका बेटा राहूल शहीद हो गया है और गाउं में राहूल के डेड बॉड़ी को लाया जाता है राहूल के लिए पूरा फुलेरा गाउं रो रहा है फिर वहां राहूल को शधांजली देने के लिए विधायक बहुंसता है असली में वो अपना ही प्रचार करना चाता है पर मंजू और रिंकी और गाउं की औरते मिलकर उन्हें भगा देती है और प्रलाद अपने बेटे के चिता को आग देता है और तीन दीन गुजर जाता है प्रलाद अपने घर से निकलता ही नहीं वो राहूल के जाने के बाद बिलकुल तूट सा गया है प्रधान अभी शेक और विकास प्रलाद से मिलने जाते हैं और वहां प्रलाद खुद को सम्हाल नहीं पाता और वो रोने लगता है लिखा हुआ है और इस लेटर में ये लिखा है कि अभिशे का ट्रांसफर हो चुका है और ये किसी और ने नहीं बलकि उसी विधाय का काम है और इसी के साथ पंचायत सीजन टू यहीं एंड होती है तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्र के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर